प्रिय छात्रों, आप सभी का स्वागत है कक्षा दसवीं NCERT गणित विषय के अध्याय दो बहुपद के अंतर्गत प्रश्नावली दो दशमलव दो का दूसरा प्रश्न, जिसके अनुसार एक द्विघात बहुपद ज्ञात करना है जिसके शून्यकों का योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएं हैं। तो यहाँ पे पहली जो संख्या दी गई है उसके अनुसार एक बटे चार योगफल और ऋण एक गुणनफल है। अब यदि हम इसके लिए मान लेते हैं कि वह बहुपद वह द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा इंटू एक्स धन अल्फा इंटू बीटा, इसको समीकरण नंबर एक दे दें। अब हमें ज्ञात है यहाँ पर अल्फा धन बीटा का मान एक बटे चार है तथा अल्फा इंटू बीटा यानी गुणनफल शून्य का गुणनफल तथा शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर ऋण एक है। तब यह मान हम समीकरण एक में प्रतिस्थापित करते हैं। तो समीकरण एक से यहाँ पर पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा के स्थान पर एक बटे चार और अल्फा बीटा के स्थान पर ऋण एक रखेंगे। एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा के स्थान पर एक बटे चार इंटू एक्स और धन अल्फा इंटू बीटा के स्थान पर ऋण एक रखेंगे और चार का इस पूरे समीकरण में यदि हम गुणा कर दें इस चार से, तो पूरे समीकरण में चार का गुणा करने पर चार एक्स स्क्वायर ऋण चार बटे चार एक्स और धन ऋण चार हो जाएगा। इसको हम कोष्टक ओपन करेंगे आप और इसको लिखेंगे चार एक्स स्क्वायर ऋण एक एक्स धन का ऋण में गुणा होगा तो ऋण चार। इस प्रकार से ये हमारा बहुपद प्राप्त हो जाएगा।
दूसरा प्रश्न इसके अंतर्गत करनी दो और एक बटे तीन हमें क्रमशः योग तथा गुणनफल शून्यकों के ज्ञात हैं। तब इस आधार पर हम पुनः यदि मान लें कि हमें द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा एक्स धन अल्फा इंटू बीटा है, तब इसको समीकरण एक लेने पर हम इसको सरल कर लेते हैं और इस तरीके से अब हम इस प्रश्न को हल करेंगे। ज्ञात है अल्फा धन बीटा का मान, अर्थात मूलों का, सॉरी, जो हमारे पास बहुपद हैं उनके जो शून्यक हैं उनका योगफल ज्ञात है करनी दो के बराबर, और इसी प्रकार इनका जो गुणनफल है वो भी हमें ज्ञात है एक बटे तीन। इन मानों को समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक से यहाँ पे समीकरण एक में हमारे पास यहाँ पे योगफल और गुणनफल हमें दिए गए हैं, इनके स्थान पे यदि हम मान रखते हैं तब मान रखने पर ये हमारा जो बहुपद है वो इस प्रकार से हो जाएगा, एक्स स्क्वायर पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा का मान करनी दो यहाँ पे रख देंगे और इंटू एक्स धन अल्फ़ा इंटू बीटा का मान हमें एक बटे तीन ज्ञात है, इसको हम रख देंगे। अब पूरे समीकरण में चूंकि यहाँ पे हर में तीन है तो पूरे समीकरण में तीन का गुणा करने पर ये हमारा बहु जो बहुपद है वो कुछ इस तरीके से हो जाएगा, करनी दो तीन करनी दो एक्स और धन तीन बटे तीन। तो यहाँ तीन से तीन कैंसिल करने पर हमें एक प्राप्त होगा। इस प्रकार से जो बहुपद है उसका स्वरूप इस तरीके से होगा, तीन एक्स स्क्वायर ऋण तीन करनी दो एक्स धन एक। तो वह यह बहुपद होगा जिसके कि योगफल कर्ण करनी दो और एक बटे तीन हमें ज्ञात हैं। तो इस प्रकार से इस प्रश्न को सरल करेंगे। अगला प्रश्न, तीसरा प्रश्न, यहाँ पे हमें शून्यक के योग ज्ञात हैं, शून्य करनी पाँच, इसके आधार पे हमें और गुणनफल करनी पाँच ज्ञात है, तो इसके आधार पे हमें द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। तो हम इसके लिए पुनः मान लेते हैं कि वह द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा इंटू एक्स धन अल्फा इंटू बीटा है। तो ये पहला हमारा समीकरण इसको मान लेते हैं, और चूंकि हमें ज्ञात है कि यहाँ पर हम प्रश्न में देख रहे हैं कि जो मूलों का योग है, हमें ज्ञात है मूलों का योग अल्फा धन बीटा का मान यहाँ पर शून्य है और अल्फा इंटू बीटा का मान करनी पाँच के बराबर है। ये जो मान है वो समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक से हम लेते हैं, यहाँ पे समीकरण एक में मान रखने पर मान रखने पर हम देखते हैं कि समीकरण एक जो है वो इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पे समीकरण एक में अल्फ़ा प्लस बीटा के स्थान पर शून्य रखेंगे तो एक्स स्क्वायर ऋण शून्य इंटू एक्स धन और अल्फ़ा इंटू बीटा के स्थान पर हम करनी पाँच लिखेंगे तो यहाँ पे करनी पाँच हो जाएगा। इस तरीके से जो हमारे बहुपद का स्वरूप है वो चेंज होकर यहाँ पर शून्य इंटू एक्स हो गया तो शून्य हो जाएगा प्लस करनी पाँच, और इसको अंत में हम इस बहुपद को कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर धन करनी पाँच। तो ये इस तरीके से हमने इस बहुपद को प्राप्त कर लिया। अब प्रश्न क्रमांक चार में हमें बहुपद द्विघात बहुपद ज्ञात करना है जिसके शून्य का योग एक है तथा उसका गुणनफल भी एक है। तो हम पुनः मान लेते हैं कि वह द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा इंटू एक्स धन अल्फा इंटू बीटा है। इसको समीकरण एक पुनः मान लेते हैं और हमें ज्ञात है हमें ज्ञात है कि यहाँ पे जो अल्फा धन बीटा का मान है वह एक है तथा अल्फ़ा इंटू बीटा का मान भी एक है। इस प्रकार से यह मान हम समीकरण नंबर एक में रख दें तो समीकरण एक से पी एक्स का मान होगा एक्स स्क्वायर ऋण एक इंटू एक्स धन एक। इस प्रकार से जो बहुपद है हमें ज्ञात हो जाएगा एक्स स्क्वायर ऋण एक्स धन एक। इसके अंतर्गत प्रश्न क्रमांक पाँच, जिसमें योग शून्य का योग ऋण एक बटे चार तथा उसका गुणनफल एक बटे चार ज्ञात है, तो हम पुनः मान लेते हैं कि वह द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा इंटू एक्स और प्लस अल्फा इंटू बीटा है। तो इस प्रकार से हमें ज्ञात है कि जो मूलों का योग है अल्फा धन बीटा बराबर ऋण एक बटे चार तथा अल्फा इंटू बीटा बराबर एक बटे चार। अब हम इसके आधार पर यहाँ पर जो बहुपद माने हैं उसमें मान रखने पर तो यहाँ पी एक्स यहाँ लिख देंगे हम समीकरण एक से पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा के स्थान पे ऋण एक बटे चार हम यहाँ रखेंगे और into x plus alpha into beta के स्थान पे एक बटे चार लिखेंगे। इस तरीके से ये हमारा सरल करने पर जो बहुपद है वह होगा एक्स स्क्वायर धन एक बटे चार इंटू एक्स और धन एक बटे चार। इसे सरल कर दें, चार का हम पूरे समीकरण में यदि गुणा कर दें तो यह समीकरण इस रूप में परिवर्तित हो जाता है। चार एक्स स्क्वायर धन चार बटे चार लिखेंगे तो एक का कैंसिल हो जाएगा, एक चार से चार, यहाँ बचेगा एक एक्स, और इसी तरीके से चार से चार कैंसिल होने पर यहाँ पर एक बचेगा। इस प्रकार हमें बहुपद प्राप्त होगा चार एक्स स्क्वायर धन एक्स धन एक।
इसी के अंतर्गत प्रश्न क्रमांक छः, जिसमें चार शून्यकों का योग तथा शून्यकों का गुणनफल एक है, इसके लिए पुनः हम मान लेते हैं कि वह द्विघात बहुपद हमारे पास पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फा धन बीटा इंटू एक्स धन अल्फा इंटू बीटा है। अब इसमें हमें ज्ञात है, यहाँ पर हम देख रहे हैं हमें ज्ञात है कि अल्फ़ा धन बीटा का मान चार है तथा अल्फ़ा इंटू बीटा का मान एक है। ये मान हम समीकरण एक में यदि प्रतिस्थापित कर दें तो समीकरण एक से हम लिखते हैं मान रखने पर पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर ऋण अल्फ़ा धन बीटा का मान यहाँ पे हम रखेंगे चार और इंटू एक्स धन अल्फ़ा इंटू बीटा का मान हम एक रखेंगे। तो इस प्रकार से जो बहुपद है हमारे पास एक्स स्क्वायर ऋण चार एक्स धन एक हमें प्राप्त हो जाता है। तो अतः वह बहुपद होगा एक्स स्क्वायर ऋण चार एक्स धन।